Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. R A S exam को लेकर एक बड़ी अपडेट आई है, उसी के बारे में हम जानेंगे। क्या है ये अपडेट, जानते हैं। कैसे सफल हो पाएगी आरएएस प्री परीक्षा? जिस दिन है इम्तिहान उसी दिन है हड़ताल। सत्ताईस अक्टूबर को आयोजित होनी है आरएएस परीक्षा। करीब सात लाख अभ्यर्थी होंगे इस परीक्षा में शामिल। तो अब जिस दिन जो सत्ताईस अक्टूबर को आरएएस प्री की एग्ज़ाम होगी, सभी को पता ही है, तो उसमें सात लाख अभ्यर्थी जो है वो आरएएस प्री एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। और उसी दिन क्या हुआ है, रोड के रोडवेज के कार्मिकों ने जो है वो रोडवेज के जितने भी कार्मिक हैं उन्होंने हड़ताल कर दी है। तो अगर हड़ताल होगी तो फिर रोडवेज की बसें जो है वो नहीं चल पाएंगी। तो इससे क्या होगा, परीक्षार्थियों को काफ़ी परेशानी होगी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने पर। इसके अलावा एग्ज़ाम सेंटर भी नहीं पता, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक की सिचुएशन होने वाली है। क्या हड़ताल रोकने के लिए रोडवेज प्रबंधन करेगा कोई ठोस प्रयास? या तो हड़ताल को रोका जाए या फिर आरएएस एग्ज़ाम जो है उसका जो है कुछ सॉल्यूशन किया जाए, आगे पीछे जो भी किया जाएगा उसको जो भी है बात वो करी जाए। तो देखते हैं क्या जो है इसके ऊपर क्या निर्णय लिया जाएगा। रोडवेज प्रबंधन अगर हड़ताल जो है वो रोक दे तो आरएएस प्री की परीक्षा जो है वो समय पर हो पाएगी। इसके अलावा एक और मुद्दा पहले तो दो चार दिन पहले उठा था, वो ये था कि पटवारी भर्ती परीक्षा और आरएएस भर्ती में केवल दो दिन का अंतराल है। पटवारी भर्ती और बिजली कंपनियों की भर्ती परीक्षा की तिथि भी जो है वो एक दिन ही है। तो ये मुद्दा भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है। तो इसके कारण भी जो है वो आरएएस परीक्षा पर थोड़ा संकट नज़र आता दिख रहा है। लेकिन सब जो अगर आरएएस की एग्ज़ाम जो है सत्ताईस अक्टूबर को हो तो ही अच्छा है, आगे एग्ज़ाम आगे ना हो वही सभी अभ्यर्थियों के लिए क्या है बेहतर रहेगा। आरएएस प्रारंभिक परीक्षा जनवरी में कराने की मांग भी जो है वो कई लोग कर रहे हैं। इसके लिए जो है वो ज्ञापन भी जो है वो दिया गया है। मुख्यमंत्री के नाम का ज्ञापन जिला कलेक्टर को जो है वो सौंपा गया था। तो इस तरह से ये है कि आरएएस जो एग्ज़ाम है प्री की सत्ताईस अक्टूबर को जो होने वाली है, तो उसको लेकर जो है असमंजस की स्थिति जो है वो बनी हुई है, क्योंकि अब रोडवेज के कर्मी ही हड़ताल कर देंगे तो फिर स्टूडेंट्स जो है वो एग्ज़ाम सेंटर पर कैसे पहुंच पाएंगे, एक सोचने वाली बात है। तो ये है कि रोडवेज की ये जो हड़ताल है उसको रद्द की जाए। So thank you for watching this video.